Hello students, how are you? तो my dear students, my dear friends, हम इंग्लिश सीखेंगे और इंग्लिश की शुरुआत जो बेसिक फाउंडेशन होती है वो TENSES से होती है। हालांकि बहुत बार आपने ये पढ़े होंगे, लेकिन I promise you this time कि आप अगले चार दिन में हंड्रेड परसेंट TENSES सीख जाएंगे। I promise you. और आप मुझे कमेंट करके बताना कि आप सीखे या नहीं सीखे। बट है ना, इसके लिए क्या ना एक कंडीशन है, एक शर्त है, और वो ये है कि आपको मेरे इंस्ट्रक्शंस अच्छे से फॉलो करने पड़ेंगे। मैंने चार दिन क्यों बोला? जनरली ऐसा होता है कि थोड़ी देर का वीडियो बनेगा, एक दो घंटे का, मैं सारे TENSES उसमें पढ़ा दूंगा, आप बैठ के उसको देख भी लोगे। बट पता है, पढ़ाना और सिखाना दो अलग बातें होती है। I can teach you but you will not learn. So मैं प्रॉमिस कर रहा हूँ इस बेसिस पे कि आप मेरे इंस्ट्रक्शंस फॉलो करेंगे, है ना। और बहुत आसान है, बहुत आसान इंस्ट्रक्शंस हैं, बस आपको पेशेंस रखना है। आपको लगेगा कि डे वन कंप्लीट हो गया, मैं डे टू पर जाऊं सीखूं, लेकिन आपको नहीं जाना है, है ना। डे थ्री पर जाऊं, नहीं जा, नहीं जाना है। आपको लगेगा मुझे मेरे बेसिक्स तो अच्छे हैं, मुझे ये आता है, मुझे ये आता है, मैं जंप कर जाऊं, है ना। आपको वो नहीं करना है। चार दिन, चार दिन आपको मेरे हिसाब से चलना है बस। और उसमें बहुत आसान है, थोड़ी सी आपको प्रैक्टिस करनी है। मुश्किल से आप एक घंटा भी रोज़ दे दोगे तो बहुत है। चार दिन में I promise you कि आप इंग्लिश सीखेंगे। I promise, है ना। ऑनलाइन इस प्लेटफॉर्म पे मैं आपको बोल रहा हूँ, I promise you आप सीखेंगे। तो क्या आप तैयार हैं इंग्लिश सीखने के लिए? ऑफ कोर्स you are, तभी तो आप देख रहे हो। तो देखिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम TENSES से शुरू करेंगे, लाइक I told you. हाँ, एक और बात मैं आपको बता दूं कि ये थर्टी डेज के अंदर आपकी जो बेसिक ग्रामर जो होती है, जहाँ पर आप जनरली चीज़ों को बनाते हो, मतलब बेसिक तो फिर भी छोटा रह गया, बेसिक से बहुत अच्छे आप हो जाओगे। ऑलमोस्ट जितनी भी चीज़ें आपके दिमाग में चलेंगी, जितनी भी चीज़ें आप बनाना चाहते हो, है ना, ऑन पेपर आप बना सकते हो within thirty days, I guarantee you. बस आपको मेरा ये थर्टी डेज का ग्रामर का कोर्स है, ये आपको अटेंड करना है विद इंस्ट्रक्शंस। और मैं आपको बोल रहा हूँ एक घंटे से ज़्यादा आपको देना ही नहीं है, विद इन वन आवर ओनली, है ना। एक घंटा तो आप इजीली प्रैक्टिस कर ही सकते हो, वो मुश्किल काम नहीं है बिल्कुल। और आप इंजॉय करोगे, इसकी भी मैं आपको गारंटी देता हूँ। और मैं बोलता हूँ कि आपने TENSES इस तरह से पहले कभी नहीं सीखे होंगे। आपको ये चार दिन में पता चल जाएगा। अभी जब TENSES आप सीखेंगे कि yes there is something difference with this channel. और आपने अगर इसको सब्सक्राइब नहीं किया है, लाइक नहीं किया है तो कर दीजिए और बेल आइकन को भी दबा दीजिए ताकि जितनी भी अपडेट्स है आपको मिलती रहें। और ये सिर्फ ग्रामर के बारे में नहीं है, ये थर्टी डेज का हो जाएगा। फिर आप मेरा जो Playlist में स्पोकन वाला जो Playlist है आप उस पर जाइए, है ना, उसमें भी मैंने आपको Spoken English सिखा रखी है। वो ना ट्रिक से है, मतलब आपको अगर ग्रामर बहुत अच्छी नहीं भी आती है तो भी आप उसे ज्वाइन कर सकते हो, लेकिन मैं रिकमेंड करूँगा ग्रामर आती है तो ज़्यादा बेटर, नहीं आती है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो वो Spoken English के लिए अलग Playlist है। तो आपका ना कंप्लीट सॉल्यूशन है, कॉम्प्रिहेंसिव है, कॉम्प्रिहेंसिव है ना, कंप्लीट सॉल्यूशन है आपका। आप यहाँ से इंग्लिश सीख के ही जाओगे, कंफर्म, हंड्रेड परसेंट गारंटीड। आपको बस फॉलो करने हैं मेरे इंस्ट्रक्शंस, जो बहुत आसान है, लाइक आई टोल्ड यू। तो आई होप आपकी जर्नी बहुत अच्छी रहने वाली है। तो देखिए शुरू करते चलिए। तो आप ये ना अपने आप से ना एक प्रॉमिस कर लीजिए कि कुछ भी हो जाए ना, कुछ भी हो जाए, आप पता नहीं कब से इंग्लिश सीखने की सोच रहे होंगे, कई बार ट्राई भी किया होगा, फेल भी हो गए होंगे, बट आप प्रॉमिस कर लीजिए कि ये थर्टी डेज जो मैं बोल रहा हूँ आप वैसे ही करेंगे। अगर आप ऐसा कर लेते हैं तो आपकी लाइफ लॉन्ग की प्रॉब्लम खत्म होगी, आप कभी नहीं भूलने वाले हो। फिर मेरी जो ट्रिक्स हैं, जो तरीका है, वो बहुत आसान है, बहुत ही सिंप्लीफाइड है, आपको एक बार में समझ में आएगा, आपको रट्टा नहीं लगाना पड़ेगा, आपको समझ में आएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं TENSES से। सो TENSES, TENSE होता क्या है? TENSE है ना दो चीज़ों से मिलके बना होता है। एक तो उसमें टाइम होता है, सॉरी मैंने पेन सेलेक्ट नहीं किया था। एक तो उसमें टाइम होता है, एक होता है एक्शन। मतलब हमारे यहाँ पर दो चीज़ें हैं, टाइम है कि हमारे पास किस टाइम में, जैसे हमारे पास प्रेजेंट होता है, हमारे पास पास्ट होता है, हमारे पास फ्यूचर होता है, है ना। हमारे पास प्रेजेंट टाइम होता है, हमारे पास पास्ट टाइम होता है और हमारे पास फ्यूचर का टाइम होता है। प्रेजेंट जो भी चल रहा है, पास्ट जो गुजर चुका है, निकल चुका है, और फ्यूचर जो भी आएगा, है ना। इसको हम वर्तमान काल बोलते हैं, इसको भूतकाल बोलते हैं, इसको भविष्य काल बोलते हैं। ये बेसिक चीज़ें हैं, फालतू की चीज़ें, इनको इतना ध्यान देने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम जो सीखेंगे उसका इन सबसे कोई खास लेना देना है नहीं। फिर देखिए, तो मान लीजिए कि कोई भी काम हो रहा है, कोई भी काम हो रहा है, जैसे एग्जाम्पल ले लेते हैं कि मैं खाना खा रहा हूँ, मैं खाना खा रहा हूँ, ये हमने एक सेंटेंस ले लिया मान लीजिए। तो ये ना आपको बताएगा कि ये प्रेजेंट है, मतलब प्रेजेंट में कोई काम हो रहा है, हमें ये बताया जा रहा है, मतलब प्रेजेंट में हो रहा है। ऐसा भी हो सक-, हो सकता है ना कि सारे काम प्रेजेंट में ही थोड़े ना होते हैं, पास्ट में भी कोई टाइम रहा होगा जब कोई काम कंटिन्यू चल रहा होगा, है ना। कोई काम फ्यूचर में भी ऐसा होगा कि कंटिन्यू चल रहा होगा। तो आप इस कॉन्सेप्ट को अच्छे से समझो कि हम यहाँ पर दो चीज़ों को मिक्स करेंगे। एक टाइम, हमें इस क्लियरली समझ में आना चाहिए जो हम बात कहना चाह रहे हैं वो प्रेजेंट टाइम में कहना चाह रहे हैं या पास्ट टाइम में कहना चाह रहे हैं या फ्यूचर टाइम में कहना चाह रहे हैं। तो एक टाइम का कॉन्सेप्ट हो गया। और दूसरा है एक्शन का। एक्शन का मतलब वर्ब, वर्ब का मतलब वर्क, है ना। एक्शन का मतलब यहाँ पर क्या है, वर्क। तो हमें काम का स्टेटस देखना है। अब काम है ना अलग अलग तरह के हो सकते हैं यहाँ पे। जैसे एक काम ऐसा हो सकता है जैसे मैं खा रहा हूँ, इसमें पता चल रहा है कि कोई काम अभी चल रहा है, हो रहा है, पूरा नहीं हुआ है, कंटिन्यूएशन में है ना, चल रहा है। ऐसा भी तो हो सकता है कि मैं खाना खा चुका हूँ, मैं खाना खा चुका हूँ, ऐसा भी तो हो सकता है। इसमें देखिए काम का स्टेटस क्या है, वर्क का स्टेटस क्या है, खा चुका हूँ, इसमें पूरा हो गया है। तो पहले पहले जो सेंटेंस है मैं खाना खा रहा हूँ, इससे हमें पता चल रहा है कि जो हमारा वर्क है वो भी चल रहा है, वो कंटिन्यूएशन में है। और इसमें पता चलता है कि वो पूरा हो चुका है, खा चुका हूँ, है ना, हमारा जो वर्क है वो पूरा हो चुका है, मैं खाना खा चुका हूँ, इसमें ये पता चलता है। और भी है, जैसे मैं खाना खाता हूँ, क्या समझ में आता है इसको, इससे आपको? मैं खाना खाता हूँ, ऐसे ये भी तो है, समझ रहे हो आप? तो ये इनडेफिनिट है, इसमें पता नहीं चलता कुछ, है ना, डेफिनेट नहीं है कुछ। डेफिनेट का मतलब क्या है, जो निश्चित हो, इसमें अनिश्चित होता है, अनसर्टेन होता है। तो ये सीखेंगे हम। एक और TENSE है हमारे पास जो परफेक्ट कंटिन्यूअस में आता है, तो उसमें भी स्टेटस होता है। जैसे एग्जांपल के लिए मैं सुबह से खाना खा रहा हूँ, सबसे ज़्यादा गलतियाँ करते हैं बच्चे इसमें। बच्चे क्या मतलब जितने भी लोग हों, चाहे वो हाउस वाइफ्स हों, चाहे वो प्रोफेशनल्स हो, बिजनेसमैन हो, बिजनेस वुमन हो, स्टूडेंट्स हो, कोई भी हो, जनरली सभी गलती करते हैं, सभी जनरली, है ना। जिनकी इंग्लिश अच्छी है, जिन्हें आता है, जैसे ये सीखने के बाद चार दिन के बाद आप गलती नहीं करोगे, I guarantee. मैं सुबह से खाना खा रहा हूँ, तो आप समझ रहे हैं यहाँ पे खाना खा रहा हूँ, ये तो मैं यहाँ पर भी खा रहा हूँ, खाना तो मैं यहाँ पर भी खा रहा हूँ, दोनों ही जगह पर खा रहा हूँ, लेकिन यहाँ से पता चलता है कि इस वाले में पता चलता है कि मैं खाना खा रहा हूँ, यानी प्रेजेंट टाइम में अभी कोई काम कंटिन्यू हो रहा है। और इसमें पता चलता है कि कोई काम पास्ट में शुरू हो गया था, कोई काम पास्ट में शुरू हो गया था, है ना। सुबह मैंने खाना शुरू किया और अभी भी हो रहा है, अभी भी मैं खाना खा रहा हूँ। जैसे मैं पाँच साल से यहाँ रह रहा हूँ, तो पाँच साल पहले मैंने रहना शुरू किया और मैं अभी भी रह रहा हूँ। आप समझ रहे हैं, कोई काम पास्ट में शुरू हुआ, पाँच साल पहले रहना शुरू किया और अभी भी हो रहा है। तो ये एक्शन को हमें आ, समझना होता है यहाँ पर। तो इन सेंटेंसेस से एक बात तो आपको समझ में आई होगी कि ये बताएगा टाइम। जैसे ये बोल रहा है कि मैं खाना खा रहा हूँ, ठीक है, प्रेजेंट में हो गया, पास्ट में भी तो हो सकता है, है ना, मैं खाना खा रहा था, फ्यूचर में भी तो हो सकता है मैं खाना खा रहा हूँ। तो तीनों ही में काम कंटिन्यू हो रहा है, तीनों में कंटिन्यू हो रहा है, तो कंटिन्यू हो रहा है वो एक्शन का पार्ट हो गया, और किस टाइम में हो रहा है वो टाइम का पार्ट हो गया कि प्रेजेंट में हो रहा है कंटिन्यू, या पास्ट में हो रहा है कंटिन्यू, या फिर फ्यूचर में कंटिन्यू हो रहा है, है ना। लाइकवाइज हम दूसरा सेंटेंस ले लेते हैं, मैं खाना खा चुका हूँ, ये प्रेजेंट में है, अभी काम पूरा हो चुका है। अगर हम पास्ट की बात करें तो मैं खाना खा चुका था। जैसे मैं बोलूँ कि मैंने उन्नीस सौ नब्बे में अपनी एजुकेशन ख़त्म कर ली थी, तो पास्ट में तभी पूरी हो गई थी, आप समझ रहे हैं ना, वैसे मेरी एजुकेशन नहीं हुई थी तब। मैं खाना खाता हूँ या फिर मैं खाना खा चुका हूँ, इसको ले लेते हैं, ये फ्यूचर में हो गया। तो आप समझ रहे हो, हमें सिर्फ दो ही चीज़ें यहाँ पर सीखनी है कि एक तो टाइम हम समझ पाएँ कि हमें प्रेजेंट में अपनी बात कहनी है, पास्ट में अपनी बा, अपनी बात कहनी है, फ्यूचर में अपनी बात कहनी है। और दूसरी हमने टाइम समझ लिया। दूसरी बात जो हमें समझनी है वो उसका स्टेटस समझना है, काम का, काम का स्टेटस समझना है कि अभी चल रहा है या पूरा हो गया है या फिर होता है या जो भी स्टेटस है उसका। तो हम इन दो चीज़ों को यहाँ पर सीखने वाले हैं, इन दो चीज़ों को हम यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो जैसा मैंने यहाँ पर लिखा है, आप देख रहे हो टाइम प्लस एक्शन, इन दो चीज़ों को जैसे हम कंबाइन करते हैं तो TENSES बन जाते हैं। गेटिंग माय पॉइंट? बहुत आसान है, आई अश्योर यू। ठीक है, तो देखिए जैसे मैंने कहा कि डे वन, आज आपका डे वन है विद TENSES, तो ये डे वन है। डे वन में मैं आपको उतना ही बताऊंगा जितना आपको डे वन में जानने की ज़रूरत है और आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत है, क्योंकि ना जैसा मैंने कहा आपको चार दिन में हंड्रेड परसेंट TENSES आ जाएंगे। तो डे वन जो है ना, जब तक डे वन आप कंप्लीट नहीं करोगे अच्छे से आपको नहीं आएगा, अच्छे से नहीं आएगा, है ना। जैसे आपको लगेगा कि मुझे आ गया है, लेकिन आप जब बनाने बैठोगे तब नहीं आएगा। या अभी चलिए आप इसे पढ़ ही रहे हो, आपको लगता है अभी तो मुझे सब आता है, लेकिन दो दिन बाद आपको नहीं आएगा। समझ रहे हो ना आप, दो दिन बाद आपको नहीं आएगा। तो इसका, इसका रूट कॉज क्या है? इसका रूट कॉज ये है कि डे वन का काम आपने डे वन में पूरा नहीं किया। अगर आपने डे वन का काम डे वन में पूरा कर लिया और उसके बाद अगर आप डे टू में गए तो ये प्रॉब्लम नहीं होगी जो अभी हो रही है कि भूल जाना, नहीं आना, समझ में तो आता है लेकिन बनाने बैठते तो नहीं आता है। कहते हैं एक अच्छा जो टीचर होता है ना, वो एक अच्छा साइकोलॉजिस्ट भी होता है। तो जैसे मैं जब इंग्लिश सिखाता हूँ तो ऐसा नहीं है कि सभी बच्चे एक जैसे होते हैं, ठीक है। यहाँ पर ये बच्चा है, ये इसका माइंड अलग तरह से काम करेगा, बी है इसका लेवल अलग होगा, सी है इसकी ज़रूरत अलग होगी, है ना, समझ रहे हैं? ये अलग अलग तरह के हैं और एक टीचर तो एक ही है, सबको एक, एक तरीके से नहीं पढ़ाया जा सकता। इसके लिए कोई अप्रोच काम करेगी, इसके लिए कोई अप्रोच काम करेगी, इसके लिए कोई अप्रोच काम करेगी। तो हमारे पास एक ही चीज़ को समझाने के बहुत सारे तरीके होते हैं एज पर नीड। और क्योंकि ऑनलाइन कोर्स है तो सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यही है कि मैं आपको वीडियो के थ्रू ही आपको करेक्ट कर पाऊँ, ठीक है। आपकी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में डाल दें, आपको मैं ट्राई करूँगा बहुत जल्दी से जल्दी आंसर उसका दे दूँ, ठीक है। और अगर ज़्यादा क्वेरीज आएंगी बच्चों की या आप लोगों की, जो भी आप देख रहे हैं माय फ्रेंड्स, ज़्यादा क्वेरीज आएंगी तो मैं उनको लेके जितनी भी क्वेरीज हैं एक सेपरेट वीडियो भी बना दूंगा, ठीक है। और मैं एक टेलीग्राम चैनल है या फिर आप उसमें भी पूछ सकते हैं। तो शुरू करते हैं, ठीक है। डे वन, तो देखिए टाइम, टाइम तीन है यहाँ पे। On the first slide we learn that present time, past time, future time. So after this session और after these four days we should be able to, है ना, डिफरेंशिएट कि प्रेजेंट का काम है या पास्ट का या फ्यूचर का है, है ना। वो बहुत आसान है, आप करोगे, आई अश्योर यू, आप करोगे।
ठीक है, अब हम लेते हैं एक्शन। एक्शन में क्या होता है कि कोई काम होता है, जैसे मैं बाजार जाता हूँ, मैं जगता हूँ, मैं सोता हूँ, मैं खाना खाता हूँ, मैं यहाँ काम करता हूँ, मैं खेलता हूँ, है ना, जो भी काम होता है, तो ये ना कुछ अनसर्टेन टाइप का है, अनिश्चित टाइप का है। तो इंडेफिनिट का मतलब ये होता है अनिश्चित काल, है ना। तो इसमें जाएगा ये, कोई ना, अभी आपको ये समझ में नहीं आएगा, इसकी तो इनफैक्ट जरूरत भी नहीं है, अभी तो हमने TENSES सीखना शुरू भी नहीं किया है। ये तो वो बातें जो होता है ना, एक जनरल बैकग्राउंड समझा देना, है ना, एक आउटलाइन सी बना देना, ये सब वो बातें, इन सब की जरूरत है ही नहीं। जो रियल इंग्लिश अभी हम सीखेंगे उस सब का अभी तक की बातों से कोई खास मतलब है नहीं है, लेकिन हम कर क्यों रहे हैं, क्योंकि उनके बिना आप है ना अपने माइंड में एक परसेप्शन क्रिएट नहीं कर पाओगे, ठीक है, आप उनको ना मतलब कनेक्ट नहीं कर पाओगे। तो ये जरूरी है, लेकिन ये TENSES नहीं है, ठीक है। जैसे कोई काम अभी चल रहा है, को-, कोई, कोई काम पूरा हो चुका है, तो जो भी काम का स्टेटस है, जो भी काम का स्टेटस है वो हमें एक्शन से पता चलता है, और काम कब हो रहा है ये हमें इस टाइम से पता चलता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर लिखा है day one of thirty, so strictly follow करने हैं आपको डेज। डे वन का काम डे वन में ही करना है और डे टू पे आपको जंप करना ही नहीं है, है ना, करना ही नहीं है। और मैं तो कहता हूँ जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो उसी को दो चार पाँच सात दस बारह बार देखो, ठीक है, कितनी भी बार देखो, क्योंकि चार दिन आपको हैं, आपके पास हैं, और चार दिन में आपको TENSES आ जाएंगे। पता है, जैसे I am into teaching, so मुझे पता है कि लोग है ना अपनी पूरी एजुकेशन कर जाते हैं, उनको TENSES नहीं आते। सोचो कितने कितने साल और उसकी कीमत कितनी ज़्यादा चुकाते हैं वो। यहाँ पर सिर्फ चार दिन आपको TENSES आ जाएंगे, तो आप ये कंडीशन तो मान ही सकते हो ना कि आपको मेरा इंस्ट्रक्शन फॉलो करना है। तो डे वन का काम डे वन में ख़त्म, डे टू पे आपको जंप नहीं करना है, डे टू पे डे टू पर ही जाना है आपको। और ये TENSES जब ख़त्म होंगे ना तो आप इसका लॉजिक समझ भी जाओगे कि मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ। तो देखिए TENSES कितने होते हैं हम सभी जानते हैं, सभी कहते हैं कि TENSES तीन होते हैं, है ना, प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर। TENSES का मतलब काल, काल का मतलब टाइम, है ना, कि टाइम कितने तरह का होता है, तीन तरह का होता है टाइम, एक है, एक निकल गया, एक आएगा, ठीक है। तो फिर, तो फिर अब हम यहाँ पर काम का स्टेटस देखते हैं। ये सारा एक्शन वाला काम है, एक्शन है ना, स्टेटस। अब हम यहाँ पर स्टेटस देखते हैं। स्टेटस देखिए, जैसे कोई काम इंडेफिनिट सेंस वाला है, मतलब अनिश्चित वाला है, या कोई काम अभी हो रहा है या हो चुका है, या इसका जैसे मैंने बताया मैं पाँच साल से यहाँ रह रहा हूँ, पाँच साल पहले रहना शुरू किया, अभी भी रह रहा हूँ। तो अलग-अलग कंडीशंस हैं, काम की अलग-अलग स्टेटस हैं, अलग-अलग कंडीशंस हैं। तो इन कंडीशंस को हम सीखेंगे। मतलब टाइम तो प्रेजेंट ही है, लेकिन उसमें अलग-अलग कंडीशंस हो सकती हैं। टाइम प्रेजेंट ही है, लेकिन उसमें काम पूरा भी हो सकता है, उसमें काम चल भी रहा हो सकता है, उसमें काम होता है, जैसे बारिश होती है, है ना, जैसे मैं, अ, रोज यूट्यूब पर आता हूँ एग्जाम्पल के लिए, समझ रहे हैं आप? तो है प्रेजेंट ही, लेकिन काम का स्टेटस अलग अलग होगा, ठीक है। अब हम ऐसे ही पास्ट में आ जाते हैं, तो पास्ट में भी वही चीज़ें होंगी, क्योंकि स्टेटस जैसे हमने TENSE समझा, TENSE में हमने प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर तीन जो टाइम है वो समझ लिए, लेकिन काम का स्टेटस तो सेम ही रहेगा ना, या तो काम इंडेफिनिट वाला है, अनिश्चित वाला है, या कॉन्टिन्यूस वाला है, या परफेक्ट वाला है, ये इनके कॉम्बिनेशन से बन जाता है, या ना, या तो अनिश्चित है तो ये अनिश्चित है तो वो पास्ट में भी होगा, अनिश्चित है तो वो फ्यूचर में भी होगा। कॉन्टिन्यूस से कंटिन्यू चल रहा है तो प्रेजेंट में भी कंटिन्यू चल सकता है, पास्ट में भी चल सकता है, फ्यूचर में भी चल सकता है। Getting my point? तो what we are learning, the connection between time and action, that's all we are learning from this slide. तो देखो, अगर अब हमें, अब मैं ऐसे कह सकता हूँ कि प्रेजेंट TENSE में हमारे पास चार TENSE होते हैं, है ना, चार TENSE होते हैं, क्योंकि TENSE जो टाइम है वो तो प्रेजेंट है, लेकिन उसमें काम जो है वो चार तरह के हो सकते हैं, तो वो चार TENSE हो गए, एक इंडेफिनिट हो गया, एक कॉन्टिन्यूस हो गया, एक परफेक्ट हो गया, एक परफेक्ट कॉन्टिन्यूस हो गया। यही चीज़ पास्ट पे अप्लाई होती है और यही चीज़ फ्यूचर पे अप्लाई होती है। तो टोटल अगर मैं इनका करूं तो कितने हो गए, बारह TENSES हो गए। और this is where our tenses begin from. ये हमारी पहली स्लाइड है जहां से हम एक्चुअल में TENSES की फाउंडेशन ले करना शुरू करेंगे। तो बारह TENSES होते हैं, तो ये आपके पास TENSES आ गए। अब पता है एक्चुअल में इस स्लाइड से आप सीख रहे हो, है ना, मतलब पिछली वाली ये वाली, यहाँ से आप सीख रहे हो। इस स्लाइड पे हमने क्या सीखा, TENSES के नाम, है ना, TENSES कितने तरह के होते हैं, उनकी काउंटिंग के वो कैसे बने हुए हैं। और इस स्लाइड पे आप क्या सीख रहे हो, उनके नाम सीख रहे हो। और आपको जब तक TENSES के नाम नहीं पता होंगे ना, तब तक आप TENSES सीख ही नहीं सकते, हंड्रेड परसेंट आप गारंटेड मान लीजिए। तो है ना, ये नाम तो ना आपको ऐसे रटे होने चाहिए जैसे आप है ना, मतलब है ना, नींदों में भी कोई पूछ रहे तो A B C D F G ऐसे एक बार में सुना दो आप, समझ रहे हैं ना मेरी बात। तो ये नाम पहली रिक्वायरमेंट है, बेसिक रिक्वायरमेंट है, आपको ये आने ही चाहिए। और ये मैं आपको थर्टी सेकेंड्स में याद करा दूंगा, थर्टी सेकेंड्स, ठीक है। आप लिबर्टी ले सकते हो, आप वन मिनट भी ले सकते हो, वीडियो पॉज कर लेना। तो देखिए TENSES, तो पहला है, देखिए पहला जो सेक्शन है वो प्रेजेंट का है सिर्फ, ठीक है, प्रेजेंट के TENSES हम यहाँ पर सीखेंगे। दूसरा जो सेक्शन है वो सिर्फ पास्ट का है, और तीसरा जो सेक्शन है वो सिर्फ फ्यूचर का है, ठीक है। तो प्रेजेंट में चार होते हैं, तो हम पहला वाला सीखते हैं प्रेजेंट। हमें पहले ना ये सिर्फ चार ये ही याद करने हैं, ये ही मेमोराइज करने सेम सीक्वेंस में, इसी सीक्वेंस में करने हैं आपको। आप अपना दिमाग मत लगाना है यहाँ पर, है ना, आप उल्टा नीचे ऊपर नीचे कर दो, आगे पीछे कर दो, ऐसे नहीं, एज it is ये चार लाइनें आपको याद करनी है, समझ रहे हैं ना आप, क्योंकि इसका ना बहुत बड़ा कनेक्शन है आगे जाके।
तो देखिए present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. फिर से बोलो, आप मेरे साथ बोलो अभी, है ना, आप मेरे साथ बोलोगे। Present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. फिर से present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. फिर से बोलो आप present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. अभी पता है हमें तीस दिन की जिम्मेदारी नहीं उठानी है ना, हमें सिर्फ अभी इस मोमेंट में जो चल रहा है सिर्फ सिर्फ उस पर फोकस करना है। एक क्या ना, एक बड़ी अच्छी प्यारी सी लाइन थी कि how to eat an elephant, समझ रहे, how to eat an elephant. आप ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल टास्क है, कैसे खाओगे हाथी को, राइट। तो हमारी इंग्लिश भी है ना किसी एलिफेंट से कम नहीं है। हालांकि बहुत फनी लैंग्वेज है, बहुत आसान लैंग्वेज है, ठीक है। और मैं प्रूव करूंगा, देखो आपको लग रहा होगा कि नहीं मुश्किल है, मैं प्रूव करके दिखाऊंगा आपको। तो आ, ठीक है, एक एलिफेंट से कम नहीं है। तो आप ना एलिफेंट को एक बार में नहीं खा सकते। तो सपोज करो एग्जांपल के लिए हमारा पूरा एलिफेंट है, इसको ना छोटे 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 टुकड़ों में काट दो। काट दिया आपने अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, इसको बहुत सारे टुकड़ों में काट दिया, ठीक है। अब एक टुकड़ा आपने एक बार में खा लिया, ठीक है, दूसरा टुकड़ा दो बार में खा लिया, तीसरा टुकड़ा तीसरी बार में खा लिया। ऐसे धीरे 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 जितने भी आपने पीसेस किए होंगे अपनी कन्वीनियंस के हिसाब से, एक टाइम आएगा कि आपका हाथी खत्म हो जाएगा। ठीक वैसे ही अभी आपको कुछ नहीं करना है, इस पूरे हाथी की पूरी इंग्लिश की आपको बात ही नहीं करनी है। आपने एक टुकड़ा उठाया है, वो है TENSES, और TENSES में आज का दिन है, आज का दिन की चीज आज आपको आनी चाहिए, वो आपका अल्टीमेट गोल है। Getting my point? तो अभी प्रेजेंट टाइम में आपको क्या करना है, ये बस चार TENSES के नाम आपको याद करने हैं बस, और कुछ नहीं करना। Present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. फिर से बोलोगे आप, लिटरली आपको बोलना है, है ना। आप है ना मम्मी, पड़ोसी, पापा, चाचा चाची, जो भी घर पे रहते हैं, भाई बहन, अड़ोस पड़ोस वाले, सब बोलने लग जाए कि कौन चिल्ला रहा है, ये कौन चिल्ला रही है। एग्जैक्टली वैसे ही आपको बोलना है मेरे साथ, तभी आएगा ये। आप, मैं बता रहा हूँ इसका बहुत बड़ा कनेक्शन है। सो, फिर से present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense, present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. अब है ना एक बात समझो यहाँ पे, देखिए indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. फिर से बोलो indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous. समझ रहे हो? अब इसी को हम यहाँ पर ले लेते हैं, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous, indefinite, continuous, perfect, perfect continuous.
Indefinite continuous perfect perfect continuous, indefinite continuous perfect perfect continuous. कुछ मैट्रिक्स बन रही है, तो यहाँ पर प्रेजेंट है, इसकी जगह पास्ट आ गया, इसकी जगह पर फ्यूचर आ गया, दैट्स ऑल। तो अगर हमको ये चार याद हो गए हैं तो हमें करना कुछ नहीं है, हमें कुछ नहीं करना है, बस ये लगा देना आगे पास्ट और अगली बार में हमें फ्यूचर लगा देना है। तो present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. अब प्रेजेंट को हटा दो, अब पास्ट पर आ जाओ। Past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. समझ रहे हो? फिर से बोलो, पास्ट इंडेफिनिट TENSE, हाँ हाँ बोलना है, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. फिर से पास्ट इंडेफिनिट, देखो मैंने आपको ना रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई है कि थर्टी डेज में आपको इंग्लिश आएगी, और उससे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी उठाई है कि तीस चार दिन में आपको TENSES आएंगे। ठीक है, अगर आप फेल होते हो तो सिर्फ आप फेल नहीं होते हो, मैं भी आपके साथ फेल होता हूँ। ठीक है, सो I know कि you won't let me down. तो फिर से शुरू करते हैं, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. Again बोल रहे हो ना आप, बोला था ना कि आपको इंस्ट्रक्शन फॉलो करने, चार दिन आपको मेरे तरीके से चलना है। देखो आपको एक बात बताता हूँ मैं ना, ये एक स्विमिंग पूल है, ठीक है, क्या गजब का स्विमिंग पूल बनाया ना मैंने, मेरी ड्राइंग आप समझ जाओ बस, हालांकि बुरी नहीं है ज़्यादा लेकिन अच्छी नहीं है। ठीक है, ये स्विमिंग पूल है और है ना, यहाँ पर मैं खड़ा हुआ हूँ और मैंने एक बुक ले ली और मोटी सी बुक है, मान लो 500 पेज की बुक है, और मैंने 50 बार पढ़ लिया, रट्टा लगा दिया खतरनाक इसका मैंने। ठीक है, सब कुछ आता है मुझे इसमें। आप मुझे पेज नंबर बताओ, मैं बता दूंगा इस पर क्या लिखा है, कौन से स्ट्रोक है, कैसी स्टाइल में स्विमिंग करनी है, <clears throat> पूरा आता है मुझे, सब कुछ आता है। और मैं एक दिन जाता हूँ और, और स्विमिंग पूल में कूद जाता हूँ। क्या मैं स्विमिंग कर पाऊंगा? नहीं कर पाऊंगा। क्यों नहीं कर पाऊंगा? क्योंकि बुक रीड करने से किसी को स्विमिंग नहीं आ सकती। स्विमिंग करने के लिए आपको उतरना पड़ेगा, समझ रहे हो आप? उतरना पड़ेगा पानी में, आपको स्विमिंग सीखने के लिए स्विमिंग करनी पड़ेगी, है ना। If you want to learn swimming you have to swim, और जब तक आप स्विम नहीं करोगे you can not learn swimming. Exactly ये बात मैं किससे कनेक्ट कर रहा हूँ? यहाँ पर इससे कर रहा हूँ। आपको सीखना है ना, तो आपको मेरे इंस्ट्रक्शन फॉलो करने पड़ेंगे, आपको बोलना पड़ेगा, है ना। एंजॉय करो उसे, बर्डन मत समझो, ठीक है। तो देखिए, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense. अब आप, मैं आपको पॉज दे रहा हूँ, आप खुद मन में पांच बार बोलो इसे।
बोला? गुड। अब फ्यूचर पे चलते हैं। मेरे ख्याल से फ्यूचर आपको बहुत आसान हो गया होगा। Future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. फिर से बोलो, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. फिर से future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. ठीक है यहाँ तक? गुड। अब देखते हैं, तो आप चाहो तो इनके स्क्रीनशॉट वगैरह भी ले सकते हो। अच्छा वीडियो ही है ना आपके पास, तो स्क्रीनशॉट का क्या करोगे आप? अब है ना, आप एक काम और कर सकते हो, आप वीडियो पॉज करो यहीं पे और एक बार है ना इनको लिख के देखो। आप अटकोगे, अटकोगे तो देखना सामने और लिखना, दूसरी बार फिर लिखो। कई बार ऐसा होता है लोगों को कि हमें ना याद नहीं रहता है। पता है, याद करने की एक बहुत मस्त सी ट्रिक बताऊं मैं आपको। मान लो आपको ये याद नहीं हो रहा है, ठीक है, एग्जाम्पल के लिए, तो ना आप इसको ना एक ब्लैंक पेपर लो, ब्लैंक पेपर उस पर लिखो कि present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense. अटक जाओगे चौथा कौन सा है जो भी है, फिर उसको देखो प्रेजेंट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस, ठीक है, एक ब्लॉक खत्म हुआ, अब दूसरे ब्लॉक पर आ जाओ, past indefinite tense, past continuous tense, past perfect tense, past perfect continuous tense, ठीक है, तीसरे पर आ जाओ, future indefinite tense, future continuous tense, future perfect tense, future perfect continuous tense. तो जहां भी आप अटकोगे, ठीक है, अगले अगले पेज पर जाओ, फिर से ब्लैंक पेज लो, ठीक है, फिर से लिखो। अगर आप दो से तीन बार ऐसा करोगे ना तो आपका माइंड है ना अलग तरह से काम करेगा, आपको ये लर्न हो जाएगा। खैर आपको मैं ऐसे मान लेता हूँ कि आपको लर्न हो गया है, नहीं हुआ है तो pause the video and learn it, है ना, नो अदर वे, आपको लर्न करना ही पड़ेगा। जब तक आप इसको याद नहीं करोगे आप कनेक्ट नहीं कर सकते चीज़ों को। तो ये बेसिक फाउंडेशनल ज़रूरत है, आपको ये लर्न करना ही पड़ेगा। वैसे हो गया होगा, I know, thirty seconds में हो जाता है और मुझे आप पे भरोसा है। अब देखिए, अब हम चलते हैं अगली स्लाइड पर, और जहाँ पर क्या है हमारे पास, TENSES, हमारे पास हैं TENSES, ठीक है, एंड देयर हेल्पिंग वर्ब्स। तो अब हम काम के हिसाब से ना चीज़ों को उठा लेते हैं। जैसे मैंने यहाँ से उठा लिया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस टेंस, यहाँ से उठा लिया पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस, और यहाँ से उठा लिया फ्यूचर कॉन्टिन्यूस टेंस, और ये तीनों टेंस मैंने एक जगह पर ग्रुप कर दिए, समझ रहे हो, ये तीनों टेंस मैंने एक जगह पर ग्रुप कर दिए, ये तीनों टेंस मैंने एक जगह पर ग्रुप कर दिए, कॉन्टिन्यूस TENSES, क्योंकि इन तीनों का ना नेचर एक जैसा है। लाइक आई टोल्ड यू, मैं अलग तरह से सिखाऊंगा आपको, आपको आएंगे TENSES, आप लिख के रख लो, है ना, आप ना पेंट लेके आओ मार्केट से और दीवारों पे बड़ा बड़ा लिख दो कि मुझे तीस दिन में इंग्लिश आएगी, चार दिन में टेंस आएंगे, सबको कॉल करके बता दो, फ़ोन कर दो, ताकि बाद में वो आपको समझ रहे हो ना, कमेंट करें क्या तूने तो बोला था, या बोली थी आएंगे आएंगे, तो वो चीज़ आपको टॉर्चर करेगी।
आप सीखोगे, आई गारंटी आप सीखोगे। तो कॉन्टिन्यूस TENSES का नेचर एक जैसा होता है, तो मैंने उनको एक साथ ग्रुप कर दिया, ठीक है, ग्रुप कर दिया इनको। इसका फायदा क्या होगा अब देखते जाओ क्या होगा। तो कॉन्टिन्यूस TENSE तो ना ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है और ये फ्यूचर है। तो present continuous tense, past continuous tense, future continuous tense. फिर से बोलो मेरे साथ, प्रेजेंट है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, पास्ट है तो पास्ट कॉन्टिन्यूस, फ्यूचर है तो फ्यूचर कॉन्टिन्यूस। प्रेजेंट है तो प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, पास्ट है तो पास्ट कॉन्टिन्यूस, फ्यूचर है तो फ्यूचर कॉन्टिन्यूस। मैं एक ब्लैंक पेज ले लूं तो बताओ ये कौन सा TENSE हुआ? ये प्रेजेंट हुआ। ये कौन सा हुआ? ये पास्ट हुआ। ये कौन सा हुआ? ये फ्यूचर हुआ। समझ रहे हो ना, इतना तो समझ गए हो। और ऊपर मैंने लिख दिया कॉन्टिन्यूस TENSES, तो मतलब ये प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस, ये पास्ट कॉन्टिन्यूस और ये फ्यूचर कॉन्टिन्यूस, राइट, ठीक है। अब मुझे क्या करना है, यहाँ पे ना याद करनी है हेल्पिंग वर्ब्स, जैसे इज, एम, आर। फिर से बोलो, सॉरी, ठीक है। अब हमें पास्ट की लिखनी है वॉज एंड वर, और हमें फ्यूचर की लिखनी है will be and shall be, ठीक है। ये हमारा टास्क है अभी के लिए, कुछ मिनट के लिए। तो देखो आप है ना मेरे साथ बोलोगे, आप है ना ब्रेन में ना वो एक सेक्शन बना लो। कैसा सेक्शन बना लो? ऐसा बना लो कि सपोज करो कि ये एक पेज है, इस पेज पर मैंने तीन बॉक्सेस बनाए, एक बॉक्स, दो बॉक्स और तीन बॉक्स, तीन बॉक्सेस बना दी। ये पहला वाला जो बॉक्स है ना वो कॉन्टिन्यूस TENSES का है, है ना। इनका जो टॉप वाला बॉक्स है, अपर वाला जो बॉक्स है वो कॉन्टिन्यूस TENSES का है। और उस कॉन्टिन्यूस TENSE में तीन TENSE हैं, एक है प्रेजेंट, एक है पास्ट और एक है फ्यूचर, यानी present continuous tense, past continuous tense and future continuous tense. Getting my point? तीन TENSES हैं, तो इसको मैं ऐसे तीन बॉक्स बना दिए मैंने फिर से। तो ये वाला जो पार्ट है ना, ये वाला पार्ट इस स्लाइड पर है। तो करें शुरू। तो इसकी हेल्पिंग वर्ब है प्रेजेंट की इज एम आर। आप मेरे साथ बोलो, एक साथ बोलना है, एक वर्ड की तरह, एक सेंटेंस की तरह नहीं, एक वर्ड की तरह है ना, एक बार में। इज एम आर, ऐसे नहीं इज एम आर, ऐसे नहीं, is am are, getting my point, is am are, is am are, है ना, ऐसे। तो देखो मैं यहाँ पर लाइन स्ट्राइक करूंगा, आपको उसके साथ बोलना है is am are, was were, will be, shall be. आप इमेजिन कर रहे हो ना, एक पेज है, उस पर एक बॉक्स है ऊपर वाला, ये इमेजिनेशन का काम है सारा। मैंने आपको बोला था आपको रट्टा नहीं लगवाऊंगा, मैं आपको समझाऊंगा, बिना रट्टा लगाए सीखोगे आप।
Is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be. आप बोल रहे हो ना मेरे साथ, मुझे प्रैक्टिस नहीं करनी है, आपको बोलना है मेरे साथ, ठीक है। Is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be. आप बोल रहे हो ना, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be. बोला ना आपने मेरे साथ, आपको बोलना है। देखो वो मैंने बताया था ना कि unless you swim you can not learn swimming. तो स्विमिंग सीखने के लिए भैया स्विमिंग तो करनी पड़ेगी, तो ये वही स्विमिंग करनी है आपको मेरे साथ। Is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be. आपको बोलना है मेरे साथ, is am are was were will be shall be, ठीक है। आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है एक दो मिनट, ठीक है। आपको श्योर हो जाओ कि हाँ मुझे ये आ गया है, तो फिर इस स्लाइड पर आना है हमें। तो देखो अभी हम इस स्लाइड से वापस चलते हैं एक मिनट, मैं इसको मिटा देता हूँ, ये तो गड़बड़ हो गई है ना, मिटा दिया। अब कैसे याद आएगा आपको, बताओ यहाँ पर क्या था। हाँ हाँ सही सोच रहे हो, इज एम आर आएगा, राइट। तो यहाँ पर क्या आएगा, इज एम आर। यहाँ पर क्या आएगा बताओ, वॉज वर। इमेजिनेशन, आपके ब्रेन के न्यूरॉन्स एक्टिव करवा दूंगा मैं। और यहाँ पर आएगा will be and shall be, right. तो is am are was were will be shall be. अब हम इस स्लाइड पर आते हैं फिर से, तो देखो यहाँ पर क्या आएगा बताओ, इज एम आर। यहाँ पर क्या आएगा, वॉज वर। यहाँ पर क्या आएगा, will be and shall be. तो एक पेज का ये फर्स्ट वाली लेयर थी, है ना, पहला वाला बॉक्स था, और इस बॉक्स का नाम था कॉन्टिन्यूस TENSES. क्या था इसका, कॉन्टिन्यूस TENSES. हम दूसरे वाले बॉक्स पर चलते हैं, इसका नाम है परफेक्ट TENSES. क्या नाम है इसका, परफेक्ट TENSES. क्या नाम है इसका, परफेक्ट TENSES. क्या नाम है इसका, परफेक्ट TENSES. ठीक है, तो इस परफेक्ट TENSES में भी हमारे पास वही बातें हैं कि प्रेजेंट है, प्रेजेंट परफेक्ट TENSE. अच्छा पेन इंक चेंज करते हैं, चलो। जैसे प्रेजेंट है प्रेजेंट परफेक्ट TENSE, पास्ट है पास्ट परफेक्ट TENSE, फ्यूचर है फ्यूचर परफेक्ट TENSE. ठीक उसी तरह जैसे था ना, प्रेजेंट है, यहाँ पर भी प्रेजेंट है, यहाँ पर भी प्रेजेंट है, यहाँ पर भी पास्ट है, यहाँ पर भी पास्ट है, यहाँ पर भी पास्ट है, फ्यूचर फ्यूचर फ्यूचर, तीनों का मेथड सेम है।
सेम तरीके से काम करती हैं सारी चीज़ें। तभी तो मैंने बोला नेचर सेम है, एक जैसे लर्न करना है ना हमें, तो ठीक है। अब हम इस पे चलते हैं, present perfect tense, past perfect tense, future perfect tense. तो प्रेजेंट परफेक्ट Tense की हेल्पिंग वर्ब क्या है बताओ? हैज एंड हैव। तो हम बोलेंगे has have had, has have had, will have shall have, है ना, has have had, will have shall have, has have had, will have shall have. ठीक है, अब इस वाले को मैं उठा लेता हूँ यहाँ पर, तो यहाँ पर क्या जाएगा, हैज हैव हैड, और यहाँ पर आ जाएगा will have and shall have. समझ रहे हो, has have had, will have shall have. अब आपको लर्न करना है इसको, लर्न कैसे करना है देखो, अब मैं इसको यहाँ से हटाता हूँ और यहाँ पर लिख देता हूँ मैं एज एम आर, ये कॉन्टिन्यूस Tense है ना, वॉज वर, और यहाँ पर हो गया will be और शैल बी। ये पहला ब्लॉक था, अब हम दूसरे वाले ब्लॉक पर आ गए, तो यहाँ पर आएगा हैज हैव, यहाँ पर आएगा हैड, और यहाँ पर आएगा will have shall have. Online में बड़ा मुश्किल होता है, है ना, किसी को सिखा पाना, क्योंकि इंटरेक्शन नहीं होता है। आप अपनी क्वेरी जल्दी से मेरे पास नहीं भेज पाओगे या उसका रिप्लाई थोड़ा सा लेट हो सकता है, है ना, मतलब एक कम्युनिकेशन गैप आ जाता है। तो मैं उस कम्युनिकेशन गैप का सॉल्यूशन लेके आया हूँ, सब कुछ, सब कुछ इस वीडियो में यहीं पे आपको करा दूंगा। तो has have had, will have shall have, आप बोलो मेरे साथ, ऐसे बोलना है आपको, has have had, will have shall have, मतलब ये वाले दो को हमें क्लब कर देना है, has have had, will have shall have. समझ रहे हो ना, क्योंकि मैंने बताया था सारी चीज़ें मैटर करती हैं। How you learn. कुछ बच्चे होते हैं क्लास में जो किसी चीज़ को दस मिनट में याद कर लेते हैं, कुछ बच्चे होते हैं जो उसको दो घंटे में भी याद नहीं कर पाते हैं। इसका मतलब पता है क्या है, है ना, इन बच्चों को ऐसे कुछ तरीके, ऐसे कुछ ट्रिक्स पता है, इनकी बेसिक नॉलेज पहले वाली इनको हेल्प करती है चीज़ों को समझने में। इनके पास वो ट्रिक नहीं पता, इनको वो तरीका नहीं पता, इनको वो सीखने का तरीका नहीं पता। Getting my point? तो एक अच्छी सी लाइन मैं आपको बताता हूँ, teaching is an art. Teaching है ना वो आर्ट है, ठीक है। हर कोई इंसान हर किसी को हर, है ना, मतलब कुछ समझा नहीं सकता। अगर आपको बोले आप एक सिंपल सी बात को नहीं कह पाओगे। और एक जो टीचिंग होती है, जो टीचर होता है, एक अच्छा टीचर होता है जिसमें स्किल होती है, वो किसी ना कॉम्प्लिकेटेड कॉम्प्लेक्स बात को भी बहुत सिंप्लीफाइड वे में आपको समझा देगा। टीचिंग एक आर्ट होती है। और वैसे ही learning is an art, learning is an art, learning भी एक आर्ट होती है। So my dear students, my friends, सीखना एक कला होती है। जैसे मैंने बताया कि कुछ बच्चे दस मिनट में याद कर लेते हैं, कुछ दो घंटे में भी नहीं कर पाते, कुछ को वो कला आती है, कुछ को नहीं आती है। तो मैं चाहता हूँ, मैं चाहता हूँ कि आप वो कला सीखें। आपको आती हो अच्छी बात है, नहीं आती है तो आप सीखें।
तो जैसे मैंने बताया हैज हैव हैड को एक साथ क्लब करना है, जैसे कि अलग अलग नहीं है, वो एक साथ ही है, है ना। इन दोनों को हमें क्लब कर लेना है, जैसे कि एक साथ है वो, has have had will have shall have, has have had will have shall have. बोलो मेरे साथ ना, बोलो। Has have had will have shall have, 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 has have had will have shall have. आगे बोलना है आपको, ठीक है। Has have had will have shall have, has have had will have shall have, has have had will have shall have, has have had will have shall have. समझ रहे हो मेरी बात? तो अब आपने इमेजिन किया कि फिर से कि एक पेज है, ठीक है, उस पर तीन बॉक्सेज हैं, बॉक्स वन, बॉक्स टू, बॉक्स थ्री। ये वाला है वो कॉन्टिन्यूस TENSE है, ये वाला है वो परफेक्ट TENSE है। इसमें आता है is am are was were will be shall be, इसमें आता है has have had will have shall have, ना। Close your eyes and ma'am and मतलब इसको ना फोटोग्राफिक मेमोरी की तरह इस फोटोग्राफ को ना दिमाग में बिठा लो कि एक पेज है, उसमें तीन बॉक्सेज हैं, एक ऊपर वाला, एक बीच वाला, एक नीचे वाला है। ऊपर वाला जो बॉक्स है आपको प्रैक्टिकली करना है, ऊपर वाला जो बॉक्स है वो कॉन्टिन्यूस TENSE है, बीच वाला वो जो बॉक्स है वो परफेक्ट TENSE है, नीचे वाला जो बॉक्स है वो परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSE है, ठीक है। और हर एक के तीन तीन सेक्शन है। ऐसे करना है आपको, ऐसे नहीं बस देख रहे हो उससे काम नहीं चलेगा, चल जाएगा पर उतना नहीं चलेगा। और मैंने तो आपको गारंटी दी है चार दिन में सिखाना है। तो फिर से एक बार हम रिवाइज करते हैं। Has have had will have shall have, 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 has have had will have shall have. हो गया लर्न। बस आज का काम है ना, मतलब आपने 80% कर लिया। और मैं तो कहता हूँ आज का काम नहीं, अगले 10 मिनट बाद या 5-7 मिनट बाद आप पूरे TENSES का 80% कवर कर लोगे। आपको पता भी नहीं आप क्या कर रहे हो, है ना। आपको जाने अनजाने में पता नहीं है कि आप ये जो नीचे वाली लाइन है ना ये ख़त्म होगी और इसके बाद एक स्लाइड है, उसके बाद आप TENSES का लगभग लगभग सेवेंटी टू एटी परसेंट जो वर्क होता है ना मेहनत वाला, वो ख़त्म कर चुके होंगे। और जबकि हमने TENSES शुरू भी नहीं किए हैं। Like I told you, teaching is an art. मैं आपको सिखाऊंगा, मैंने आपको बोला है, देखो बिलीव मी। और हाँ, ये आपने अगर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया है, बेल आइकन नहीं दबाया है, तो वो आप अभी करो, अभी, है ना, क्योंकि रेगुलर अपडेट्स आते हैं, बहुत सारा मटेरियल है आपका ना, वन स्टॉप सॉल्यूशन बन जाएगा ये Channel English के लिए, ठीक है। और चलिए आगे शुरू करते हैं। अब देखिए कुछ नहीं करना है आपको, नीचे वाला, अब इस वाले पे आ जाओ। हमने दो वाले सीख लिए, ये वाला था परफेक्ट TENSES, और नीचे वाला है perfect continuous tenses, perfect continuous tenses. ठीक है, सही से लिख देता हूँ, चलो परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSES. ठीक है, अब हम एक बार है ना TENSES के नाम पे चलते हैं। देखो हमने पहले उठाया ये वाला, ये वाला कॉन्टिन्यूस और ये वाला कॉन्टिन्यूस। दूसरे नंबर पे हमने उठाया परफेक्ट TENSE, इसका परफेक्ट TENSE और इसका परफेक्ट TENSE. समझ रहे हो? जैसे ये पेज हो गया, फिर से तीन बॉक्स हमने बनाए, सारा इमेजिनेशन का खेल है यहाँ पे। ये पहला वाला हो गया, ये दूसरा वाला हो गया, ये तीसरा वाला हो गया और ये तीसरा वाला है यहाँ पर। Perfect continuous tense, perfect continuous tense, perfect continuous tense. आप समझ रहे हो ना कि हम यहाँ पर कुछ अलग तरह से सीख रहे हैं। हमारा सीक्वेंस कुछ कहता है बट लेकिन हम सीख कुछ रहे हैं। इन सब का नेचर है ना सेम है। आप है ना तीन TENSE सीखोगे, इतने में आप नौ TENSE सीख जाओगे। लर्निंग इज एन आर्ट, आपको सीखना है। ठीक है, तो अब हम इस तीसरे वाले पे चलते हैं, तीनों के परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE उठा लेते हैं। तीनों के परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE उठा लेते हैं। ये है परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE. ठीक है, अब यहाँ पर क्या करना है हमें वो देखो, यहाँ पर जो है ना इसी चीज को नीचे ले जाओ आप, इस हेड को भी नीचे ले जाओ, इस विल हैव शैल हैव को भी नीचे ले जाओ। आपको बस ये दो ही लर्न करने हैं जो आपको हो गए होंगे। ठीक है, दो ही लर्न करने हैं, तीसरा वाला आसान है। हैज के साथ बीन लगा दो तो हो गया हैज बीन, हैव के साथ बीन लगा दो तो हो गया हैव बीन। मतलब सिर्फ बीन जोड़ देना है हमें। इसमें भी बीन जोड़ दो तो इसमें हो गया हैड बीन, इसमें भी बीन जोड़ दो विल हैव बीन और शैल हैव बीन। ठीक है, मेरे videos लेंथी हो सकते हैं थोड़े से ये, लेकिन आपका वन स्टॉप सॉल्यूशन है, चार दिन और लाइफ लॉन्ग की आपकी प्रॉब्लम खत्म। तो हमने क्या किया देखिए, परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE के लिए सिर्फ बीन जोड़ दिया, तो हैज हैव की जगह has been, have been, had been, will have been, shall have been, ऐसे हो गया। ठीक है, अब इसको एक बार प्रैक्टिस कर लेते हैं। Has been, have been, had been, will have been, shall have been, has been, have been, had been, will have been, shall have been. देखो रिदम को पकड़ो मेरी, मैं कैसे बोल रहा हूँ, आपको उसी तरह से लर्न करना है ना। Has been, have been, had been, will have been, shall have been, has been, have been, had been, will have been, shall have been, has been, have been, had been, will have been, shall have been, has been, have been, had been, will have been, shall have been, has been, have been, had been, will have been, shall have been. बोल रहे हो ना, has been, have been, had been, will have been, shall have been. ठीक है, तो ऐसे मैं मान लेता हूँ कि आपको ये लर्न हो गए हैं, क्योंकि डेफिनेटली हो गए होंगे। तो देखो अब हम इस वाले पर आ जाते हैं, इस वाली स्लाइड पर आ गए हम। और अब देखो ये है कॉन्टिन्यूस TENSE पहला वाला बॉक्स, ये है परफेक्ट TENSE दूसरा वाला बॉक्स, और ये है परफेक्ट कंटिन्यूअस TENSE तीसरा वाला बॉक्स। पहले वाले बॉक्स में is am are was were will be shall be, दूसरे वाले बॉक्स में has have had will have shall have, तीसरे वाले बॉक्स में सिर्फ बीन ऐड कर देना है, has been have been had been will have been shall have been. आसान ना?
आपको पता है आपने ना नौ TENSES की हेल्पिंग वर्ब लर्न कर ली है। मतलब इस वीडियो में आप रफ रफ मोटा मोटा अगर देखें तो नौ TENSE के सेंटेंस बना पाओगे आज ही की क्लास में, नौ TENSES के। ठीक है, बिलीव मी आपका जो ये जर्नी है ना बहुत इंटरेस्टिंग होने वाली है। अब देखिए, अब हम चलते हैं इसी पर। अब हम मेन वर्ब की बात करते हैं ना, वर्ब लगती है इसमें, एक्शन होता है ना, आना जाना खाना पीना, ऐसे मेन वर्ब होती है। तो इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगेगा तीनों में, है ना, एज एम आर के साथ, वॉज वर्ब के साथ, will be shall be के साथ। इसमें वर्ब की थर्ड फॉर्म लगेगी, इसमें वर्ब की फर्स्ट फॉर्म प्लस आईएनजी लगेगी। ये लो, आपने नौ TENSES की वर्ब भी याद कर ली, झंझट ही खत्म। समझ रहे हो ना मेरी बात? तो यानी कॉन्टिन्यूस TENSE है तो आंख बंद करके आईएनजी फॉर्म लगा दो, परफेक्ट TENSE है कोई सा भी परफेक्ट हो आंख बंद करके थर्ड फॉर्म लगा दो, मतलब आंख बंद करके कहने की बात है, खोल के लगाना है ना, दिखेगा नहीं नहीं, नहीं तो। और ये आईएनजी फॉर्म है, परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSE है तो आईएनजी फॉर्म लगा दो। ठीक है, आपको मैंने अब क्या सिखाया है बताओ अभी तक? मैंने आपको सिखा दिए हैं TENSES के नेम्स जो आपको आते हैं, ठीक है, और हमने उनको तीन बॉक्सेस में डिवाइड किया है, continuous tense, perfect tense, perfect continuous tense. और इन TENSES के जो पार्ट्स हैं प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर, है ना, उनकी हेल्पिंग वर्ब प्लस उनकी मेन वर्ब, ये आईएनजी फॉर्म लगेगी इसमें, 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 यहाँ पर थर्ड फॉर्म लगेगी इसमें, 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 तीनों में, और यहाँ पर आईएनजी फॉर्म लगेगी। ओ, एक मिनट, ये स्लाइड एक मिनट, चलो कोई ना, देखते हैं। ठीक है, इन तीनों में क्या लगेगी, आईएनजी फॉर्म लगेगी। तो हमने ये सारा सीख लिया है, ठीक है, ये तो सीख लिया हमने। अब आगे क्या करना है, अब हमें यहाँ पर आना है और यहाँ पर इस स्लाइड के साथ आज आपकी क्लास खत्म हो जाएगी डे वन की। और डे वन की जो क्लास है ना, वही सबसे टफ क्लास है। टफ का मतलब ऐसे लेंथी मान लो या ऐसे मान लो जहाँ पर आपको कुछ लर्न करना है, है ना, ठीक है, यही तो हमने ये वाला सीख लिया TENSES, इनकी हेल्पिंग वर्ब सीख ली। अब हमें क्या करना है, सेंटेंस याद करने हैं। जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं ऐसे लेता हूँ कि मान लीजिए मैंने यहाँ पे एक बॉक्स बना दी है, वन टू थ्री, चलो एक गेम खिलाता हूँ आपको, four five six seven eight nine, है ना, एक गेम खेलते हैं। चलो मैंने यहाँ पर लिखा वन, यहाँ पर लिखा मैंने टू, यहाँ पर लिखा मैंने थ्री।
इसको मैं ऊपर लिखूंगा, 1 2 3 4 5 6 7 8 9, ठीक है। तो आप पहले ये समझो है क्या, ये है कॉन्टिन्यूस TENSES, ठीक है। ये क्या है, ये बीच वाली लेयर है, बीच वाली नाम बताओ बताओ बताओ, राइट, परफेक्ट TENSES, और ये है परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSES. समझ रहे हो ना मेरी बात, ठीक है। तो बताओ इस TENSE का नाम कौन सा है? तो ऊपर लिखा हुआ था यहाँ पे कॉन्टिन्यूस और यहाँ लिखा हुआ ये वाला है प्रेजेंट, तो ये हो गया प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस TENSE, ये वाला पास्ट कॉन्टिन्यूस TENSE और ये वाला फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE. समझ रहे हो ना मेरी बात? तो बताओ मैं आपसे पूछूंगा कि इस TENSE का नाम बताओ प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस TENSE, इस TENSE का नाम बताओ पास्ट कॉन्टिन्यूस TENSE, इस TENSE का नाम बताओ फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE, ठीक है। इस TENSE का नाम बताओ, ये तीनों ही प्रेजेंट है तो इसका भी प्रेजेंट हुआ, लेकिन ये वाली लेयर कौन सी है, परफेक्ट वाली, तो present perfect tense, past perfect tense और छठे नंबर पे फ्यूचर परफेक्ट TENSE. इसमें present perfect tense, sorry present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future perfect continuous tense. हो गया, गुड। देखा, कर रहे हो ना एंजॉय। TENSES तो TENSES क्या पूरी इंग्लिश ही मैं आपको सिखा के रहूंगा, ये जिम्मेदारी ले ली है मैंने। तो देखो अब मैं आपसे पूछता हूँ कि बताओ ये कौन सा TENSE है, सोचो, it's your time to think. और हाँ, इस स्पोकन के मेरे और बैचेज चल रहे हैं यहाँ पे ऑनलाइन फ्री, अलग से PLAYLIST है मेरे चैनल की, तो स्पोकन वाले पे जाना, क्लिक करना, और अगर आप अभी से ही वहाँ से भी थोड़ा थोड़ा सीखना शुरू करते हैं तो आपकी ग्रामर प्लस स्पोकन दोनों लगभग महीने डेढ़ महीने में ख़त्म हो जाएगी, मतलब आपकी इंग्लिश की प्रॉब्लम ख़त्म। सोचा आपने कौन सा TENSE है? तो देखो ये परफेक्ट वाली लाइन में बीच वाली लाइन कौन सी है, परफेक्ट की, और ये प्रेजेंट है, ये पास्ट है, तो ये हुआ पास्ट परफेक्ट TENSE, ठीक है। आपने सही सोचा होगा, पास्ट परफेक्ट TENSE, ठीक है। अब बताओ ये वाला TENSE कौन सा है? तो ये है प्रेजेंट पास्ट फ्यूचर और ये है परफेक्ट कॉन्टिन्यूस, तो फ्यूचर परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSE है ये, करेक्ट, ठीक है। अब बताओ 3 नंबर पे कौन सा TENSE है, सोचो, फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE. ये कौन सा है, फिर से बताओ, पास्ट परफेक्ट TENSE. ये कौन सा है, प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस TENSE, राइट, ठीक है। ये वाला बताओ पास्ट कॉन्टिन्यूस TENSE, ये वाला बताओ पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSE, ये वाला बताओ फ्यूचर परफेक्ट TENSE. अच्छा मैं आपको टाइम दूँ सोचने के लिए ना, ठीक है। ये वाला बताओ, सोचो, प्रेजेंट परफेक्ट TENSE. ये वाला बताओ पास्ट परफेक्ट कॉन्टिन्यूस TENSE, ये वाला बताओ।
सोचो, फ्यूचर कंटिन्यूअस Tense, ये वाला बताओ। फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense, ये वाला बताओ। प्रेजेंट परफेक्ट Tense, ये वाला बताओ। पास्ट कंटिन्यूअस Tense, ये वाला बताओ। प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense. आपको TENSES के नाम याद आ गए ना? आप समझ रहे हो ना? ये जो TENSES के नेम्स हैं यहाँ पर, ये वाले, ये याद आ रहे हैं ना आपको? ठीक है, जैसे ये वन हो गया, ये वन हो गया, ये टू हो गया, ये थ्री हो गया। अब हेल्पिंग वर्ब पे चलेंगे हम। ये फोर हो गया, देखो फाइव पर हेड आ रहा है, सिक्स हो गया, सेवन हो गया, एट हो गया और नाइन हो गया। अब हम हेल्पिंग वर्ब पे चलते हैं। सब रट्टा लगवाऊंगा यहीं पे आपसे। रट्टा लगवाने का मतलब जो बेसिक चीज़ें वो तो याद करनी पड़ेंगी ना, ठीक है। तो देखिए अब हम यहाँ पर आ गए। तो बताइए सर जी या मैम कि यहाँ पे क्या आता है, एक नंबर पे क्या आता है हेल्पिंग वर्ब्स में? तो इज एम आर, ठीक है। दो नंबर पे क्या आता है? विल बी और शैल बी। तीन नंबर पे क्या आता है? ओ सो सॉरी, यहाँ पर आता है वॉज वर, और यहाँ पर आएगा will be and shall be. ये गेम आप खेलना नोटबुक में, है ना, पाँच सात पेज भर दो, आज का वर्क आपका यहीं खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या आएगा? हैज हैव। कौन सा Tense है ये? प्रेजेंट परफेक्ट Tense है ना, हैज हैव। यहाँ पर आएगा हैड, यहाँ पर आएगा विल हैव, शैल हैव। नीचे वाला तो आपको याद करने की जरूरत ही नहीं है, कॉपी पेस्ट हो जाएगा। तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense में हो जाएगा has been and have been. Past perfect continuous tense में हो जाएगा had been. Future perfect continuous tense में हो जाएगा विल हैव बीन और shall have been. Getting my point? समझ में आ रहा है ना ये? अब इसी चीज को मैं Tense भी पहचान पा रहे हो ना आप, इसी चीज की मैं एक बार प्रैक्टिस करा देता हूँ आपसे। तो देखो, बताओ ये कौन सा Tense है? प्रेजेंट कंटिन्यूअस Tense. ये कौन सा Tense है? पास्ट परफेक्ट Tense. ये कौन सा Tense है? फ्यूचर परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense, है ना। अब बताओ ये कौन सा Tense है? छठे नंबर पे कौन सा Tense आता है? वो इमेजिन करो ब्लैंक पेज, उसमें तीन बॉक्सेज, तीन बॉक्सेज की मिडिल वाली लेयर है ये, है ना, कनेक्ट कर पा रहे हो ना? राइट, फ्यूचर परफेक्ट Tense, ठीक है। अब मैं बोलूँ कि बताओ हैज बीन हैव बीन किस Tense की हेल्पिंग वर्ब है? तो प्रेजेंट परफेक्ट कंटिन्यूअस Tense की। Will have, will be shall be किस Tense की हेल्पिंग वर्ब है?
फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE की हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है। बताओ हैड किसकी हेल्पिंग वर्ब है? पास्ट परफेक्ट TENSE की हेल्पिंग वर्ब है। Was were past continuous tense की हेल्पिंग वर्ब है, ठीक है। अब आपको इतना याद हो गया ना। अब मैं आपको ना, अब देखो मैंने यहाँ पे लिखा कि बताओ एग्जाम्पल के लिए इस फाइव नंबर पे मैंने आपसे पूछा कि बताओ इसका TENSE का नाम बताओ, तो आप जानते हो कि present sorry past perfect tense है, ये आप जानते हो। मैंने बोला इसके हेल्पिंग वर्ब बताओ, तो आपने बता दिया हेल्पिंग वर्ब हैड है। अब मैं बोलूंगा कि इसका एक सेंटेंस बना के दिखाओ, और आप पता है सेंटेंस भी बना दोगे। इसका मतलब समझ में आ रहा है आपको? नाइन TENSES आपको जो रॉ फॉर्म में होते हैं, बेसिक फॉर्म में होते हैं, वो आज आज में आ गए फर्स्ट लेक्चर में। अभी तो तीन दिन बचे हुए हैं, इनकी डिटेलिंग पढ़ेंगे हम। तो अब मैं पूछूं कि बताओ इसका एक सेंटेंस बना के दिखाओ, तो वो सेंटेंस देखो आप। तो जो पहली पहली स्लाइड है ना, ये वाली एज एम आर वाली, इसके लिए मैंने ये पहला वाला सेंटेंस बनाया है, ये पहला वाला सेंटेंस बनाया है, ठीक है। अगर मैं बोलूं कि बताओ एक नंबर पर क्या आता है, TENSE का नाम बताओ, तो आप बता दोगे कि प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस TENSE है। मैं बोलूंगा हेल्पिंग वर्ब बताओ, तो आप बता दोगे कि एज एम आर आती है। और मैं बोलूँगी सेंटेंस बनाओ, तो आप बता दो कि वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा है, ही इज ईटिंग फूड। ये आपको लर्न करना है। अब देखो ये तीनों ही कॉन्टिन्यूस TENSE हैं, ठीक है। ये तीनों कौन से TENSE हैं? कॉन्टिन्यूस TENSES हैं। तो देखो present continuous, past continuous, future continuous, present continuous, past continuous, future continuous, इतना रहा है। Is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, is am are was were will be shall be, ये भी समझ में आ रहा है, तीनों में आईएनजी फॉर्म लगती है। अब इनको लर्न करना है हमें एज इट इज, ठीक है। वह खाना खा रहा है, यह है प्रेजेंट कॉन्टिन्यूस TENSE, यानी प्रेजेंट में कोई काम कंटिन्यू हो रहा है, प्रेजेंट में कोई काम कंटिन्यू हो रहा है, खा रहा है, है ना। मैं पढ़ा रहा हूँ, आप वीडियो देख रहे हैं, प्रेजेंट में काम कंटिन्यू हो रहा है, गेटिंग माय पॉइंट। तो पास्ट में कर दो इसको, खाना खा रहा था, फ्यूचर में कर दो, खाना खा रहा होगा, आसान। तो देख फिर से देखो, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा। लर्न करना है ये, बोलो मेरे साथ, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा। कौन सी लेयर कर रहे हो ये आपको पता है ना, ये फर्स्ट वाली लेयर कर रहे हो, है ना। वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा। कुछ बन रहा है सीक्वेंस। वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा, ठीक है। अब मैं बोलूं कि बताओ इसका सेंटेंस बनाओ, हिंदी में क्या बनेगा, तो वो बन जाएगा। ये वाला था वह खाना खा रहा है, तो ये वाला हो जाएगा वह खाना खा रहा था, और ये वाला वह खाना खा रहा होगा।
हिंदी में बनाना है ना आपको, तो देखो फिर से, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा था, वह खाना खा रहा होगा। ठीक है, कॉन्टिन्यूस TENSE है। कॉन्टिन्यूस में क्या आता है, ये पहले वाला टेन, पहले वाला वो है ये, है ना, ये देखो पहले वाला एज एम आर वाला, तो क्या आएगा इसमें, एज एम आर आएगा। और कौन सी फॉर्म आती है वर्ब की, इस वाले में I N G form आती है तीनों में, इन वाले में थर्ड फॉर्म आती है, इन वाले में I N G form आती है। तो एज एम आर में से हमें एक लगाना पड़ेगा, तो he is eating, समझ में आ रहा है आपको, he is eating food, है ना। ये सब्जेक्ट हेल्पिंग वर्ब ये भी हम करेंगे, लेकिन कल की क्लास में। आज हमें इनको लर्न करना है, स्लाइड को आपको लर्न करना है, और इस स्लाइड के लर्न होते ही, जैसा मैंने आपको पहले ही बता दिया था, काम खत्म आज का। ठीक है, दूसरा वाला पास्ट कॉन्टिन्यूस में दो नंबर बोलूँ तो आप बोलोगे वह खाना खा रहा था, और इंग्लिश बोलोगे वह ही वॉज ईटिंग फूड। और तीन नंबर बोलूँ कि बताओ तीन नंबर पे कौन सा TENSE आता है, तो आप TENSE का नाम बताओगे फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE. मैं बोलूँ हेल्पिंग वर्ब, आप बताओगे will be shall be, और सेंटेंस वह खाना खा रहा होगा, he will be eating food. ठीक है, जरूरत पड़े तो वीडियो को दोबारा देखो, तीसरी बार देखो, चौथी बार देखो, लेकिन आज, आज में आपका ये काम होना चाहिए। ठीक है, ये हो गया। अब हम चलते हैं परफेक्ट में। कॉन्टिन्यूस में तो काम कंटिन्यू चलता है, इसमें काम पूरा हो जाता है। परफेक्ट का मतलब होता है कंप्लीट, परफेक्ट का मतलब होता है कंप्लीट, इसमें काम पूरा हो जाता है। तो वह खाना खा चुका है, काम पूरा हो गया है। वह खाना खा चुका था, पास्ट में पूरा हो गया। वह खाना खा चुका होगा, फ्यूचर में हो गया। तो वह खाना खा चुका है, वह खाना खा चुका था, वह खाना खा चुका होगा, वह खाना खा चुका है, वह खाना खा चुका था, वह खाना खा चुका होगा। तो ये कौन से नंबर का TENSE है, चार नंबर का TENSE है। चार नंबर में हेल्पिंग वर्ब क्या आती है, हैज हैव। देखो चार नंबर में क्या आती है, हैज हैव, वह खाना खा चुका है, है ना। तो वह खाना खा चुका है, ही हैज ईटन फूड। वह खाना खा चुका था, पांचवें नंबर पे ही हैड ईटन फूड। वह खाना खा चुका होगा, छठे नंबर का sentence he will have eaten food. तो हमें क्या किया है, सिर्फ हैज हैव में से वो हेल्पिंग वर्ब ली हमने और थर्ड फॉर्म लगा दी। अब हम तीसरे वाले पे चलते हैं, ये वाला बताओ सातवें नंबर पे TENSE का नाम क्या है, present perfect continuous tense. Helping verb क्या है, हैज बीन have been, और सेंटेंस क्या है, वह सुबह से खाना खा रहा है। तो अगर मैं इसको हटा दूं कि वह सुबह से, इसको हटा दूं अगर मैं इमेजिन करूं, तो क्या बचा, वह खाना खा रहा है। तो ये तो सातवें नंबर का और पहले नंबर का सेंटेंस है, वो तो हूबहू एक जैसा हो गया। वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा है, समझ में आ रहा है ना आपको, वह खाना खा रहा है, वह खाना खा रहा है, ये तो एक जैसा हो गया। तो ये जो है ना सुबह से जो टाइम है, ये बहुत मैटर करता है इसमें। सिर्फ इतना सा लिखने से से आना जरूरी है, से आना जरूरी है, है ना, से आना जरूरी है। सुबह से, शाम से, है ना, दोपहर से, रात से, दिन से, ठीक है, 2015 से, या फिर जन्म से, या जब से वो आया है तब से, समझ में आ रहा है, से आना जरूरी है। तो सुबह से खा रहा है मतलब सुबह खाना शुरू किया, अभी भी खा रहा है।
Getting my point? मैं पाँच साल से पढ़ा रहा हूँ, पाँच साल पहले पढ़ाना शुरू किया, अभी भी पढ़ा रहा हूँ। मैं दस साल से इस कंपनी में काम कर रहा हूँ, दस साल पहले काम करना शुरू किया, अभी भी कर रहा हूँ। ये डिफ्रेंशिएशन आप समझ रहे हो ना, तो इसको इग्नोर नहीं करना है ना। वह सुबह से खाना खा रहा है, वह सुबह से खाना खा रहा था, वह सुबह से खाना खा रहा होगा। वह सुबह से खाना खा रहा है, वह सुबह से खाना खा रहा था, वह सुबह से खाना खा रहा होगा। He has been eating food, he had been eating food, he will have been eating food. He has been eating food, क्योंकि इसमें हैज बीन आता है, हेल्पिंग वर्ब क्या आती है बताओ? सातवें नंबर पे हेल्पिंग वर्ब क्या आती है? सातवां है आपका। हैज बीन, हैव बीन आता है, देखो ये हैज बीन हैव बीन आता है सातवें नंबर पे, तो उनमें से एक लगेगा। और दूसरा आठवें नंबर पे हैड बीन आएगा, ये एट नंबर का सेंटेंस है, खाना खा रहा था। और वह सुबह से खाना खा रहा हुआ है, नाइन्थ नंबर का है, इसमें क्या आता है? Will have been, shall have been आता है। समझ में आ रहा है आपको? तो आपको ये नौ सेंटेंस जो हैं वो अच्छे से लर्न कर लेने हैं, अच्छे से लर्न कर लेने हैं एज इट इज, इसी सीक्वेंस में। मैं बोलूँ पाँच नंबर, आप बोलोगे ही हैड ईटन फूड, वह खाना खा चुका था। मैं बोलूँ तीन नंबर, आप बोलोगे वह खाना खा रहा होगा, he will be eating food. मैं बोलूँ छः नंबर, वह खाना खा चुका होगा, he will have eaten food, है ना। मैं बोलूँ तीन नंबर के TENSE का नाम बताओ, आप बताओगे फ्यूचर कॉन्टिन्यूस TENSE. मैं बोलूँ सात नंबर के हेल्पिंग वर्ब बताओ, आप बताओगे हैज बीन हैव बीन। समझ में आ रहा है ना आपको? अब हम इसको समराइज करते हैं कि हमने सीखा क्या है एक्चुअली में। हमने सीखा TENSES के नेम्स। देखो आपको ये याद करने हैं, present continuous tense, present sorry present indefinite tense, present continuous tense, present perfect tense, present perfect continuous tense. ऐसे पास्ट के हो जाएंगे, फ्यूचर के हो जाएंगे। एक तो हमने ये सीखा है आज। एक हमने हेल्पिंग वर्ब सीखी है, यानी is am are, was were, will be, shall be, has have had, will have shall have, has been have been और had been, sorry has been have been, had been, will have been, shall have been. एक हमने हेल्पिंग वर्ब सीखी है, ठीक है। एक हमने सेंटेंस सीखा है, बस इतना सा सीखा है आज हमने, बट डिटेल में सीखा है, ठीक है। मैंने आपका 90% काम इस वीडियो में ही करा दिया है, आपको होमवर्क में बहुत कम करना पड़ेगा, है ना। मैं आपको फिर बोल रहा हूँ, आई गारंटी कि आपको इंग्लिश आएगी एक महीने में, और चार दिन में आपको TENSES आएंगे, और आज का दिन आपका खत्म हो गया, अब तीन दिन बचे हैं। तो मैंने बोला पहले नंबर पर ये वाला सेंटेंस है, वह खाना खा रहा है, ही इज ईटिंग फूड। दूसरे नंबर पर ये वाला TENSE है, ठीक है। तीसरे नंबर पर ये वाला TENSE है, चौथे नंबर पर ये वाला TENSE है। ऐसे ये सेंटेंसेस के नेम्स हैं जो यहाँ पे दे रखे हैं, दे रखे ना। अब इस स्लाइड को देखो, तो ये पूरी चीज आपके एक इसी स्लाइड पर है, बस ये स्लाइड मैंने आपको पढ़ाई है, एक स्लाइड है, सिर्फ एक स्लाइड है। मैं चाहता तो आपको वैसे ही बता देता कि देखो माय फ्रेंड्स ये TENSES के नाम है, इनको ऐसे ऐसे रट्टा लगा लो, और ये इनके हेल्पिंग वर्ब है, इनको ऐसे रट लो, और ये सेंटेंस ऐसे कर लो। पाँच मिनट में वीडियो खत्म हो जाता मेरा, लेकिन आप है ना सीख नहीं पाते। मैंने बोला था ना कि सिखाना और पढ़ाना दो अलग चीज़ें होती है, है ना। इंग्लिश में दोनों के लिए एक ही वर्ड यूज़ करते हैं, टीच।
ना। आई एम टीचिंग, मैं पढ़ा रहा हूँ, आई एम टीचिंग, मैं सिखा रहा हूँ, दोनों के लिए एक ही वर्ड यूज़ करते हैं, दोनों अलग बात होती है। मैं आपको सिखाऊंगा, ऐसा नहीं होगा कि आप बनाने बैठो आपसे नहीं बने। अब ये स्लाइड आपका होमवर्क है आज आज का। एक घंटे में आप इसकी इतनी बार प्रैक्टिस करो, इतनी बार प्रैक्टिस करो कि आप कल जब क्लास अटेंड करो ना, और हाँ इसके बाद है ना दूसरी वीडियो पे जंप नहीं करना है, कल का मतलब कल, आज आपको इसकी प्रैक्टिस करनी है। इतना सा आपको पेशेंस रखना पड़ेगा। चार दिन, और मैं आपको पता नहीं कितनी बार आपको अश्योर कर दिया है कि आप TENSES सीख जाएंगे, लेकिन सीखोगे तभी जब मेरे इंस्ट्रक्शन आप फॉलो करोगे, ठीक है। आपका मन होगा कि ये तो मुझे आ गया है, ये तो मुझे आ गया है, ठीक है, लेकिन मैं चला जाऊँ ना। Believe the process, believe the process, ठीक है। ये आपका होमवर्क है। आप वन आवर भी इसको दे देते हो, वन आवर में पता है इसको कितनी बार आप लिख दोगे, ज़्यादा भी नहीं तो कम से कम बीस बार तो लिख ही दोगे, अरे दस बार तो लिख दोगे आप, आपका काम खत्म। So my dear students, I hope कि आपको ये क्लास आपने एंजॉय की होगी। तो ये हमारा था डे वन ऑफ थर्टी, तीस दिन है, आज पहली क्लास है। मैं आपको स्टेप बाय स्टेप सिखाऊंगा और Complete Course होगा हमारा, Complete Course होगा। किस पर होगा? Spoken English पर भी होगा और ग्रामर पर भी होगा। तो अभी हमारी ग्रामर की क्लासेज हैं, ग्रामर की Playlist आपने ज्वाइन कर रखी है। स्पोकन में आप जाना चाहते हो तो Playlist बनी हुई है, आप चैनल पे जाना, Playlist पे जाना, है ना। तो वहाँ पर जैसे स्पोकन, यहाँ पर ग्रामर की, यहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव, यहाँ पर और भी बहुत सारी Playlist बनी हुई है। तो आप उसमें से स्पोकन पे जाना अगर आपको स्पोकन शुरू करना है तो, और ग्रामर तो चल ही रहा है, ठीक है, Complete Course. और ये सबसे इम्पोर्टेंट, मतलब मेरे लिए इतनी मैंने मेहनत की है, एक लाइक, एक सब्सक्राइब, एक शेयर तो बनता है, मतलब शेयर ज़्यादा भी कर सकते हो, ठीक है। See you, I hope you enjoyed the class. कोई भी क्वेरी हो आप कमेंट सेक्शन में लिख दो, I would reply. Bye bye, see you.